Friends, good evening and welcome back. तो जैसे कि आप देख पा रहे हो, आज मैंने एक सब्जेक्ट लेकर आया, थोड़ा सा Basic से एडवांस, इसलिए मैंने इसे टाइटल रखा था कि आ, मैं कवर करूँगा Basic से एडवांस सब, मतलब क्या हो सकता है Basic में क्या रहता है कि वो किस तरह से करना है, ठीक है, और एडवांस क्या है कि डिटेल्स को कैसे आगे बढ़ना है, डिटेल्स की ओर। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये प्यारा सा सब्जेक्ट है, और जहाँ तक ये जो है नेस्ट है पीकॉक का हो सकता है, जहाँ तक आइडिया है। चलो इसे ट्राई करते हैं। अगर मेरा वॉइस वगैरह क्लियर आ रहा है तो आप एक बार एक्नॉलेज कर कर दे। हाँ, तो यहाँ पे तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि आ, ये जो मेरा जो पेपर मैं आज यूज़ कर रहा हूँ, इससे पहले मैं यूज़ कर रहा था 119 G S M, 190 G S M में मैं कर रहा था। अभी मैंने क्या किया, इसका जो जी एस एम है 300 जी एस एम ले लिया और हाई वाइट करके एक आने लगा है, ठीक है, शायद पहले से भी था, मैंने ध्यान नहीं दिया। सौंदर्य वाटरफोर्ड का है हाई वाइट जो है, मैंने ए थ्री का एक ब्लॉक मंगाया और काफ़ी मुझे पसंद आ, आ रहा है। पेपर की जो बनावटी, इसकी मतलब जो texture है वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। हालांकि इससे पहले मैंने आर्च पे भी काम किया, आर्चिस पेपर पे, बट ये भी अगर अच्छा काम निकले तो अच्छा रहेगा, क्योंकि बजट के हिसाब से हमें आ, क्या ये थोड़ा अच्छा रहेगा। हम्म, मैं रेफरेंस थोड़ा सा छोटा ही करके रखा है यहाँ पे, और पेपर जो है थोड़ा बड़ा साइज रखते हैं ताकि आपको ठीक से दिखे। ओके, तो ये ए थ्री है और पेपर है वाटरफोर्ड है जो कि थ्री हंड्रेड जी एस एम में है, ठीक है। चलो अब इसे थोड़ा ड्राइंग कर लेते हैं। तो जैसे कि मैंने पेपर बड़ा ले लिया तो सब्जेक्ट भी उसी से मुझे बड़ा करके ड्राइंग करना है। काफ़ी इंटरेस्टिंग कलर है कि आप इस कलर आप देख पा रहे हो, मैंगनीज ब्लू, टर्कोइज, ये सब कलर आप यूज़ कर सकते हैं या खुद बना भी सकते हैं ब्लू और ग्रीन के ज़रिए, ठीक है। और बाकी जो साइड में है ब्राउन है, बंसियाना, ये सब कलर यूज़ होगा, ठीक है। चलो मैं फिर स्टार्ट करता हूँ और एक सेकंड।
ओके, चलो सबसे पहले सभी को वेलकम करता हूँ और आज का काम शुरू करता हूँ। ये जो पेपर ए थ्री सौंदर्य का है, वाटरफॉल सब्जेक्ट थोड़ा सा बड़ा करना पड़ेगा जी। मेन जो है साइड में मैं थोड़ा ब्लर करके छोड़ दूंगा और जो मेन वाला पार्ट मैं एरिया में कर लूँगा काम, ठीक है। जब भी हम ड्रॉ करते हैं उसको प्लानिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, कहाँ पे कर रहे हैं, इतना बड़ा कर रहा है, क्योंकि इस पेंटिंग के अंदर, इस रेफरेंस के अंदर जो इंटरेस्टिंग मुझे देखने को मिल रहा है, तो जो नेगेटिव स्पेस बोलूँ या बैकग्राउंड बोलूँ, मतलब ये जो एग्स को छोड़ के जो चारों तरफ जो एरिया है वो एरिया भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको उसी सब छोड़ना। तीनों देखो अच्छी तरह एंगल्स यहाँ पे डिफरेंट, उस एंगल्स में धीरे धीरे मैं ड्राइंग कर रहा हूँ, आपको हल्का हल्का दिखेगा कि। और ये हो गया बेसिक, है ना, तो ड्राइंग हो गया आपका बेसिक, ठीक है। किस तरह से मैं किस तरह से ड्राइंग कर रहा हूँ, पहले प्लानिंग किया कि इसके अंदर आप पेंटिंग को देखने की कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आएगा। आई मीन आप इसके अंदर पेंटिंग देखना है कि ये पेंटिंग इसके अंदर दिखना चाहिए आपको, तो उस हिसाब से फिर आप एडजस्ट करने में अच्छा होगा कि यहाँ पे कितने एरिया में वो अंडा होना चाहिए और कितने एरिया में उसका जो चिड़िया का जो नेस्ट है वो होना चाहिए। ओके, गुड इवनिंग एंड हाँ Janani ji, good evening. Okay, thank you for watching. और जो भी कोई आप मुझे बात करना चाहते हो, मुझे आ, मेरा जो है दिख रहा है ये आपके जो भी बातचीत मैं देख पा रहा हूँ, तो प्लीज़ आप ये पूछ सकते हैं और मैं धीरे धीरे आपको आंसर भी करता रहूँगा, ठीक है। यहाँ पे जो है जो मेन है जो एग्स का जो ड्राइंग, देन उसमें जो कलर, हाईलाइट, शैडो ना, उसमें जो बनावटी हो रहा है कलर वो चाहिए। और इसमें कुछ जो नेस्ट के ऊपर जो बनावटी है नेगेटिव पेंटिंग के रूप में है, मतलब एक चैलेंज है ये आज का पेंटिंग इस तरह से थोड़ा सा ट्राई कर रहा हूँ। जो चैलेंज होता है वो अच्छा लगता है, देखते हैं।
मेरा पेपर काफ़ी बड़ा है और काफ़ी स्पेस है, और स्पेस को कैसे यूज़ करूँगा ब्लर करके छोड़ तो आप देख पाएंगे। अंडे के ऊपर जो छाया है अंडे का, क्या आप अच्छी तरह करके ड्रॉ करके रखना होगा ताकि आप ठीक से कर पाए बाद में, मतलब कलर के साथ। आपको यहाँ से क्लियर दिखने के लिए मैं थोड़ा जो आउटलाइन को डार्क कर देता हूँ कि आपको एकदम प्रॉपर दिखे, खास करके वाला पार्ट। और वाटर कलर मीडियम में आपको जितना दिखाई दे खुद को उतना ही रखना है, ड्राइंग ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपको दिखाई देने के लिए मैं थोड़ा फिर से डार्क कर रहा हूँ। हेलो स्वाति जी, गुड इवनिंग। यहाँ पे थोड़ा सा और इस तरह आ रहा हूँ, थोड़ा सा आपको दिखते रहेगा तो आपको अच्छा लगेगा, इसलिए मैं ये लाइन्स अच्छी तरह डार्क कर दूँ। बाकी जो इसके अंदर बहुत सारे लाइंस हैं, आप चाहे तो थोड़ा थोड़ा ड्राइंग कर सकते हैं। मैं खास ड्राइंग नहीं करूँगा ज़्यादा, वो तरह से बनाऊँगा वही तो आपको देखना है आज के कंपोजिशन के अंदर। बट अंडे का जो ड्राइंग है ना वो अच्छी तरह करना पड़ेगा, उल्टा पुल्टा नहीं। बहुत सिंपल ड्राइंग है, कोई मुश्किल वाला ड्राइंग नहीं है। चलो इस पर अभी काम करते हैं। कई बार आपके सवाल होते हैं कि बैकग्राउंड पहले करना क्या सब्जेक्ट पहले करना, ऐसा कोई मुझे नहीं लगता ऐसा कोई रूल है और ऐसा कुछ ज़रूरत है। आप उसके ऊपर उस कंपोजिशन पे डिपेंड करके कर सकते हैं कि आ, कोई ऐसा कुछ नहीं है कि पहले बाद में। मैं पहले बैकग्राउंड भी कर सकता था और पहले सब्जेक्ट कर इस पर ड्राइंग कर कलर कर रहा हूँ तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, आप दोनों साइड से ही कर सकते हैं। बट आप आप करते करते आपको एक ऐसा महसूस होगा उस कंपोजिशन के अंदर, मैं ऐसा करते हैं कि पहले बैकग्राउंड करते हैं, मैं ऐसा करते पहले सब्जेक्ट में कलर करते हैं। वो जो आपके मन में होगा ना, वो आवाज़ वही सुनना है। और वैसे मैं यही कर रहा हूँ कि मेरे मन में हुआ कि मैं पहले सब्जेक्ट पे कलर करता हूँ, है? और कला में ही जो है बहुत सारे ब्रेक जो है, रूल जो है ब्रेक करते हैं के ऊपर। हाँ, तो आपको क्या करना है, स्पॉन्ज भी देखना है। मैं स्पॉन्ज को थोड़ा इधर रखता हूँ, इधर इस कोने में स्पॉन्ज है, अगर आप देख पाएंगे इस कोने में, ठीक है, तो स्पॉन्ज है, उस स्पॉन्ज को कब टच कर रहा हूँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसे भी देखना। बाएं हाथ में टिश्यू होना चाहिए क्योंकि तो आप ठीक जाएगा, अगर गड़बड़ हुआ, हाईलाइट नहीं निकला तो आप के जरिए कर सकते। तो मैं ये पहले कलर कर रहा हूँ क्योंकि इसका जो कलर काफ़ी मतलब इंटरेस्टिंग कलर लगा मुझे। पहले ही स्पार्क लाइट जो है, स्पार्क लाइट तो है बट मर्ज है और बहुत छोटा एरिया में है, हल्का सा स्पार्क लाइट है, ज़्यादा नहीं देना है। कलर मीडियम एक ड्राइविंग है, आप इसे किस तरह से हैंडल करते हैं। तो सत्ता जी गुड इवनिंग। थोड़ा सा क्या है कि मुझे मालूम है कि जो पेपर है इसका 190 जीएसएम तो यूज़ किया है, हालांकि मालूम है कि कलर कितना रहने वाला है। तो यही होता है कि आप किसी पेपर को कंटिन्यू जब काम करते हैं आपको मालूम होता है पेपर ड्राई होने के बाद आपको कितना कलर इंटेंसिटी मतलब मेंटेन रहेगा, वो आप थोड़ा एक ही पेपर में कंटिन्यू जब काम करते तो वो आपको अंडरस्टैंडिंग होता है। समझ के मैं थोड़ा और कलर लेयरिंग इसके ऊपर ऐड ऑन कर दिया।
जब भी किसी पार्ट को ड्राइंग करते हैं या कलर करते हैं, वहाँ से भागना नहीं है। वहाँ पे भागना नहीं मतलब क्या है कि एरिया में और क्या काम बाकी है या क्या हो सकता है तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, इसकी बात कर रहा हूँ। जैसे मैं इसके ऊपर काम करते करते इसके ऊपर क्या क्या पॉसिबिलिटी है, क्या क्या हो सकता है, वो सब चीज़ें मैं समझने की कोशिश करूँगा, देखूँगा क्या क्या कलर है। एक अंडा बोलने से, एक गोल सा ओवल सा बनाने से वो अंडा नहीं हो जाएगा। उसके अंदर आप नोटिस करेंगे विरिडियन भी घुसा हुआ है, थोड़ा अल्ट्रामरीन के साथ विरिडियन भी है। ये सब कलर कहाँ पे है वो वो थोड़ा देखना पड़ेगा। क्या होता है किसी पेंटिंग को आप देखते हैं, क्या होता है ऐसा पेंटिंग हमें देखने को मिलता है ना, इंस्पायर होते हैं, अच्छा लगता है, बट हम उसको सवाल नहीं करते या जूम नहीं करते, अच्छी तरह देखते नहीं, आर्टिस्ट ने क्या किया ऐसा वो लग रहा है हमें। यहाँ पे आप टर्कोइस के साथ भी विरिडियन, विरिडियन टर्कोइस वो सब मिक्स हो जाएगा तो भी हो जाएगा, थोड़ा लाइक ग्रीनिश है थोड़ा कि शेडो की ओर जो जाते हुए वाला पार्ट में डार्क है डाल सकते हैं। तो यहाँ पे जो अंडा का जो लाइन है मैं बाहर की तरफ लेके गया कि बाहर जो है कुछ डार्क एरिया है, मैनेज हो जाएगा। तो ये जो शेडो जो कलर है ना, इसी के जरिए वो जो लाइट का जो मज़ा है, जो ब्लू है, वो आएगा। क्या हुआ अभी गीला है तो गीले गीले में वाइट एंड वाइट हम कलर थोड़ा सॉफ्ट होके लग जाएगा। विरिडियन में एक पैचेस होता है, पैचेस आने लगता है। तो पैचेस क्या है कि इधर काम करते करते उसके टाइमिंग होता है, उस टाइमिंग तक वो वाटर या कलर को सोक करता है। उसके बाद क्या होता है वो उसका टाइमिंग हो जाता है, ऑफ हो जाता है। मतलब एक टाइम तक, कितना टाइम तक हम कोई भी खाना खाते हैं, कितना टाइम, कितना देर कितना खाना खाएंगे, पेट भर जाएगा ना, उसके बाद भी खिलाएंगे तो क्या होगा, वो निकलेगा, है ना। तो इसी तरह से पेपर में भी आप खिलाते रहो खिलाते रहो, एक टाइम के बाद क्या होता है वो उसका पेट भर जाता है, फिर वो पैचेस होने का टाइम हो जाता है। ठीक है, Thank you Sharmishtha ma'am, good evening, welcome सभी को वेलकम। और अभी यहाँ पे क्या स्मार्टली क्या करना है कि इसको ड्राई कर लेना है। अगर आप इंडोर में हैं तो मैं कहूँगा तो आप इसको इसी के हालत में छोड़ दो और ड्राई होने दो। आप अगर आ, मतलब इंडोर में ही होते हैं, टाइम है आपके पास, तो उससे क्या होता है कि इससे बेनिफिट क्या होगा ड्राई करने से कि इसके ऊपर अभी थोड़ा कलर भी आ गया तो मैं टिश्यू से उसको उठा सकता हूँ। सपोज करो कोई कलर बाई चांस उसके ऊपर आ जाता है, मैं टिश्यू लेकर के एकदम क्लीन टिश्यू से उसको निकाल सकता हूँ। तो ये एडवांटेज है, ठीक है। तो ये आप बोलते हैं ना मैशी हो जाता है या डल हो जाता है, फ्रेश नहीं रहता है, तो वो फ्रेश रखना भी हमारा उतना ही काम है, ठीक है। अभी ये जो पैलेट में जो ग्रीन वाला है उसको थोड़ा हटाना ही पड़ेगा। अभी एकदम अपोजिट कलर है, आप देख पा रहे हैं, जैसे कि ब्राउन, बंसियाना, बर्न टम्बर, ऐसा कुछ कलर हो सकता है, ऑरेंज हो सकता है, ठीक है, जो लॉकर हो सकता है। वो दिल्ली जाने का रास्ता कोई एक नहीं है, है ना, कई सारे हैं। तो इधर भी वैसा ही है, जो कलर है कोई एक सिंगल कलर, सिंगल जैसे टर्कोइश से भी हो रहा था, विरिडियन से भी हो रहा था, ठीक है। तो इसी तरह से, तो मैंगनीज ब्लू नहीं है तो आप कोबाल्ट ब्लू के साथ थोड़ा सा विरिडियन यूज़ कर सकते हैं तो भी हो जाएगा ये वाला कलर जो मैं बीच में डाला, ठीक। वही बेसिक जो पाँच सात कलर के जरिए पूरा दुनिया बसा हुआ है। कंपनी ने हंड्रेड के ऊपर कलर निकलते जा रहा है और आप अगर चाहे तो उन्हीं कलर में से आप बना सकते हो। देखो बहुत फ्लैट एरिया, तो फ्लैट ब्रश ऐसे भी आप ले सकते हैं। कुछ ब्रशेस और भी आया, काफ़ी काफ़ी अच्छा है, मैं एक बार दिखा देता हूँ। इसका मेरा रिव्यू अभी बाकी है। इस तरह से कुछ सिंथेटिक ब्रश जो जो अभी स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, तो उनके लिए इस तरह से सिंथेटिक ब्रश काफ़ी अच्छा, और इसमें भी काफ़ी अच्छा कटिंग है। मैं इसका जो छोटा वाला में काम किया था, बहुत मज़ा आया। स्टेशनर्स करके है और ये artikate में आपको मिल जाएगा, ठीक है। स्टेशनर करके ही है और तो कुछ नहीं है यहाँ पे, और आप इसे देख सकते हैं, ठीक है। वो artikate में अभी अवेलेबल है। और ये जो है सिल्वर है, थर्टी नंबर है, थर्टी ट्वेंटी जो भी आपको लगता है आप इसे ले सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे ये जो है कुछ ये ऑरेंज है, सिंपल ऑरेंज, ये डैनियल स्मिथ का है। ये जो है मैं कलर यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, तो थोड़ा येलो करके साथ करता हूँ ताकि वो लाइट हो जाएगा। ये वाला पार्ट में क्या है, काफ़ी लाइट है, लाइट वाला इसके पहले ध्यान रखना पड़ता है वाटर कलर मीडियम में, यहाँ पे वो लाइट आ जाए ऐसा कुछ। ये क्या होगा, पूरा पेपर में कलर वॉश हो गया, हारमोनी बोलेंगे इसे, ठीक है। तो कलर में क्या है कि ब्रांड के साथ, जैसे मैं ऑरेंज बोल रहा हूँ, हो सकता है आप जो ब्रांड यूज़ कर रहे हो उसमें ऑरेंज में ये कलर ना हो, हो, हो सकता है बंसियाना में हो। तो आप क्या करो फिर उसी हिसाब से कलर मिक्स करो खुद ही और लगाओ, ठीक है। जो पेपर है सौंदर्स का है, 300 GSM, high white paper use कर रहा हूँ, हाई वाइट। कि यहाँ पे एक्चुअली जो इंडियन आर्टिस्ट को आप नोटिस करेंगे, जो हम आर्टिस्ट जो है हमारे यहाँ पे क्या क्लाइमेट ज़्यादातर फ्रेश क्लाइमेट ही दिखता है, और तो हम इस तरह से जो पेपर है वाइट पसंद करते हैं ज़्यादातर। कुछ आर्टिस्ट नहीं भी करते, वो मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ, बट मैक्सिमम क्या यहाँ पे वाइट पसंद करते हैं ज़्यादातर आर्टिस्ट। और बहुत सारे कंट्रीज़ में कोल्ड एरिया में वहाँ पे थोड़ा ऑफ वाइट पसंद करते हैं, तो शायद इसके वजह से भी बनता होगा पेपर बहुत सारे जो ऑफ वाइट में भी। तो चलो वो बात छोड़ो अभी। तो यहाँ पे कुछ वन टम्बर ले लेते हैं। वन टम्बर भी बहुत लाइट दिख रहा है, है ना, हालांकि वो सेचुरेशन डाउन करता ही है, फिर भी क्या हो रहा है यहाँ पे, तो वो टाइमिंग जो गीले में आ, गीले में कैसा कब अप्लाई करना है, वो टाइमिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एकदम से स्प्रेड करके गया नहीं है, वो भी है, थोड़ा सा स्टे कर रहा है इसके ऊपर वो, है ना।
ओके, अल्ट्रामरीन के साथ वन टम्बर वाला जो पार्ट है काफ़ी अंधेरे में है, कायम रहे इधर। तो जो कलर हम कर रहे हैं, लाइक करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है, थोड़ा जैसे खाने में आप लोग मसाला डालते हैं ना डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट होने के लिए तो भी बनाते हैं, तो यहाँ पर भी मैं एलिजरिन क्रिम्सन थोड़ा ऐड किया, थोड़ा मसालादार बन जाए खाना, टेस्ट वाला। बट वो ऐसे अचानक से एकदम अलग से नहीं दिखना चाहिए। वाटर कलर जो मीडियम है ना, वो चाहता है कि मैं गीले गीले पे, वो गीले में मतलब पानी में तैरना चाहिए वाटर कलर, तभी उसका जो है सही मज़ा है। और क्या है कि यहाँ पे आपको डर तब नहीं लगेगा जब आप तो आपको मालूम रहेगा कि कैसे हैंडल करना है, तो आपको वो धीरे धीरे डर तभी ख़त्म होगा। आप जब बहुत प्रैक्टिस करते करते ऐसा स्टेज में पहुंचेंगे कि आप खेलेंगे इसके साथ, वो डर निकल जाएगा, कुछ भी कर सकते फिर फिर बैकग्राउंड आगे पीछे कुछ भी कर सकते हैं। नहीं, जस्ट प्रैक्टिस करते रहना है, हो जाता है। यूट्यूब में क्या है कि ऑडियंस को थोड़ा सा रोक के रखना होता है, इसलिए पहले अंडा को कलर किया कि चलो जो देख रहे हैं, जो आए थोड़ी देर रुके तो सही। तो ये भी सोच विचार रखना होता है आर्टिस्ट को, क्या करे। तो हाँ, थैंक यू साइनोकॉल। ये शीट मैंने बता दिया, सौंदर्य का है, वाटरफोर्ड है और थ्री हंड्रेड जीएसएम बहुत अच्छा लग रहा है। Rucha ma'am thank you so much. Kaustubh sir thank you. <laughs> That, uh, paper has limit and after, uh, take water oil the sketch. अब सब होता ही है, मतलब, स्पॉइल भी होता है, सब कुछ होता है। आपके क्या ड्राइंग, हम हमको अगर ड्राइंग शुरू में या शुरू से अगर ड्राइंग हमको मालूम रहता है तो क्या होता है कि हम आगे पीछे उसको ठीक कर सकते हैं बाद में भी। तो देखो थ्री हंड्रेड जीएसएम होने से क्या है, थोड़ा देर तक आपको गीला मिलेगा। और ये भी डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे बैठे हो, क्या आप एसी में हो, पंखे में हो, बहुत कुछ डिपेंड करता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि थ्री हंड्रेड जीएसएम बोले तो गीला करके आप घूम के आओ, ऐसा भी नहीं चलेगा। क्या ये बन टम्बर है? बन टम्बर से कितना खूबसूरत, कितना के अंदर टेस्ट आ गया। वो कलर को एग्जैक्ट कैसे पकड़ सकते हैं आप, रोज़ काम करके ही पकड़ सकते हैं इसको कि क्या कलर हो सकते हैं। और क्या है कि आ, ऐसा नहीं कि किसी आर्टिस्ट का आपने सुना है कि मैंने बोला है, ऐसा करके नहीं, आप खुद एक्सपेरिमेंट करो। आप कुछ, क्योंकि मैंने बोला ना दिल्ली जाने का रास्ता एक ही नहीं है, तो मैं जो एलिजर एंड क्रिम्सन यूज़ कर रहा हूँ, अल्ट्रामरीन कर रहा हूँ, हो सकता है आप दूसरा कलर यूज़ करके भी वो कलर बना सकते हैं या दूसरा कलर यूज़ करके भी वो चीज़ हासिल कर सकते हैं। इसलिए ये सब आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। हाँ, अगर बिल्कुल आप स्टार्ट किया है तो स्टार्टिंग में आप ऐसा फॉलो करो, कुछ यूट्यूब फॉलो कर लिया जैसे, वो अलग बात है। मैं कुछ इस तरह से स्ट्रोक्स यूज़ कर रहा हूँ, कुछ ऐसा कर रहा हूँ कि जिससे कि उसमें जो texture है वो बन जाए, है ना। और देखो गीला है थोड़ा थोड़ा, और थोड़ा थोड़ा अभी ड्राई होने लग रहा है। और जैसे ही ड्राई होने लगता ना, वो वो काम जो है ख़राब होने का टाइम होता है।
और इसलिए क्या करना है आपको, अब स्टार्टिंग में जब काम कर रहे हो, मतलब आपने मतलब आपने ये देखा आपको शुरू करना है, तो आपको क्या करना है, इतने बड़े पेपर पे नहीं करना है और तीन अंडे के जगह एक अंडा लेके कर सकते हैं। ये बेस्ट तरीका है जिससे कि आप कंट्रोल कर सकते हैं और ट्राई कर सकते हैं। आप इस समय पूरा पेपर हैंडल नहीं कर सकते जिस तरह से मैं कर रहा हूँ, शायद आपको मुश्किल होगा शुरू में। तो ये, ये इसका जो कलर आया कहाँ से, किसकी वजह से आया, बैकग्राउंड की वजह से। बैकग्राउंड कौन सा, ये सब कलर की वजह से वो दिख। देखो कुछ टेक्निक्स आप अगर यहाँ पे है तो आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। टेक्निक क्या होता है, एक क्या होता है, हमने क्या बोला, जब पेट भर जाता है वो पैचेस आ जाता है ना, वो पैचेस को हम काम लगा, काम पे लगा के हम उसके अंदर, अभी देखो वो भाग रहा है ना, वो लाइन आ रहा है, तो वो क्या कर सकते हैं हम इस तरह से कुछ वो अंदर घास फूस के साथ बना हुआ है वो हम पैचेस को बना के ही कर सकते हैं। अभी क्या ये जो घुमा रहा हूँ कहीं कहीं वो लाइन पैचेस होके निकल के आएगा ना। इस तरह से बहुत सारे जो है डार्क के अंदर मैं निकल पाऊँगा। सब एक जैसा कलर नहीं है, छाए में है वो डार्क है, कुछ ऐसे निकल जाएगा जैसे मैं कर रहा हूँ, कुछ थोड़ा सा स्लो स्लो करके उसकी नेगेटिव एरिया में काम करेंगे, मतलब बैकग्राउंड में थोड़ा काम करेंगे। कुछ एक क्या करेंगे, हल्का हल्का कलर के जरिए कुछ कुछ कलर लगाएंगे, सब चलता रहेगा।
ओके, तो थोड़ा सा यहाँ पे क्लीन करना है। ये देखो, ये काम करना है, ये आप नहीं करते, ये पैलेट थोड़ा सा साफ करना है। आपको दिख रहा है कि वो कलर करने का जाएगा नहीं है, वो साफ करना पड़ेगा जिससे कि आप स्पेस मिले और वो रंग आप यूज़ कर पाए। तो कितना कलर लिया मैंने वो आपको नोटिस करना है। ऑरेंज से बंट अंबर में आ गया। थोड़ी देर में हमने वाटर के साथ घुमाया था, वो क्या है कि उसमें कुछ दाग दाग हो गया, मतलब लाइन लाइन आ गया, तो वो उस लाइंस को भी पकड़ के हम उसको बाकी एरिया को बचा के कर सकते हैं। थोड़ा सा ये 40 डिग्री पे है पेपर मेरा। आ, अंकुश जी यस, हाँ, तो मैं बता दूं कि जो मैंने टू थाउजेंड में पेंटिंग ऑलरेडी मैंने पोस्ट किया है, तो उसका जो है फिफ्टीन परसेंट सोल्ड आउट हुआ, तो मैं आपके लिए बिल्कुल ओपन करना चाहूँगा कि अभी भी आप उससे वहाँ से परचेस कर सकते हैं। ओनली टू थाउजेंड में बहुत ही अच्छा अच्छा पेंटिंग मैंने आ, थोड़ा सा सेल पे निकाला, ठीक है। जो अभी देख रहे हो, अगर थोड़ा सा आप चैनल पे विजिट करेंगे वहाँ पे आप परचेस कर कर सकते हैं। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ज़्यादा ले लीजिए, ताकि उसमें से अगर कुछ सोल्ड आउट हो गया तो आप ऑप्शन आपको क्या बार बार ढूंढना नहीं पड़ेगा। तो अभी भी अवेलेबल है पेंटिंग, क्योंकि मेरे पास पेंटिंग बहुत है और आप उसे परचेस कर सकते हैं। यहाँ पे आ, वहाँ पे आ, आप मेरा जो है व्हाट्सअप नंबर है, मैं यहाँ पे एक बार दे देता हूँ WhatsApp number 7009162970, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेरा नंबर ऑलरेडी है, रहता ही है। तो वहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट लेना है, मुझे व्हाट्सअप करना है। Thank you. यहाँ पे थोड़ा सा जो जहाँ पे जो जैसा कलर है ना, जैसे यहाँ पे लाइट था, यहाँ पे मीड टोन, फिर ऐसे ऐसे करके घूम रहा है, ऐसे मैं साथ साथ में घूम रहा हूँ जैसे जैसे कलर है। और ना होते हुए भी ऐसा दिख रहा है कुछ डेप्थ थोड़ा सा काम बाकी है, क्योंकि हड़बड़ी में वो तो नहीं हो सकता ना, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे मेंटेन करना पड़ेगा उसका। और यहाँ पे क्या हम वाइट यूज़ नहीं करेंगे, है ना। इसके ज़रिए क्या होगा कि थोड़ा सा नेगेटिव स्पेस जो है किस तरह से निकल सकता है, ऐसे में वो ध्यान में रखना पड़ेगा। स्टेप बाय स्टेप आप देखिए किस तरह से चेंजेस हो रहा है और कहाँ पे क्या कलर है। आप नोटिस करेंगे यहाँ से वो गहरा सा बन रहा है, है ना, वो कलर के वजह से बन रहा है। Okay, welcome Ankush ji, more to do, thank you so much. देखो यहाँ पे अगर ड्राई करूँगा वो हार्ड हो जाएगा, तो ऐसा अगर आपको कलर करना ही है तो आपके पास बहुत वाटर है, करके कर फोकस इधर आना है, बाकी आप वाटर के क्या कर सकते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। मैं स्टार्टिंग में कर रहा था भी कर सकते। काफ़ी पेपर वाइट छोड़ना है तो मैं थोड़ा छोड़ दिया, बाकी चलो ये वाला पार्ट बाद में गीला करूँगा, इधर कट कर लिया, इस पर काम कर लेता हूँ। ऐसा भी कर सकते हैं आप पार्ट वाइज।
तो ये सब क्या है कि थोड़ा थोड़ा ग्रीन भी डाल दो, थोड़ा ऐसा लगेगी कि हाँ चलो पेड़ पूड़ के ऊपर किधर ना किधर है। और ग्रीन बोले तो ऐसा ग्रीन नहीं डाल देना कि एकदम से बहुत ही ज़्यादा, वो भी नहीं होना चाहिए। ग्रीन से थोड़ा बचना ही है। ग्रीन बोलते तो बहुत ग्रीन दिखता है आप लोगों को, कितना ग्रीन है उतना ही डालना। जो साइड वाला वैसे मैं बहुत हाईलाइट या ऐसा कुछ डालना नहीं चाह रहा हूँ कि फ्रेम सा क्रिएट करेगा, आपके नज़र इधर ही तरफ आएगा, ऐसा मैं सोच रहा हूँ। वन टम्बर अल्ट्रामरीन, आप चाहे तो थोड़ा सेपिया भी यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरत नहीं है इतना। थोड़ा सा ऑरेंज, अल्ट्रामरीन, और एक बात है, जो पेंटिंग सोल्ड की बात किया, तो जिन्होंने भी आ, दो पेंटिंग लिया है, मतलब मिनिमम टू पेंटिंग भी ख़रीदा है, मैं उनको एक एक पेंटिंग मेरा और भी गिफ्ट कर दिया। उनमें से नहीं, हालांकि बाकी में से दिया मैंने। तो आप जितना भी परचेस करना सकते हैं कर सकते हैं, गिफ्ट मेरे तरफ से रहेगा। तो क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरे पूरा पेंटिंग जो है फ्रेम हो, और वो उसके लिए आप सभी का मदद चाहिए। तो यहाँ पे गीला किया था ऑरेंज, थोड़ा सा ब्राइट ओपेरा भी नाराज़ हो रहा है, बोला मैं पैलेट में हूँ, मेरे तरफ देखा भी नहीं। ब्राइट ओपेरा ऑरेंज, बट ऐसा नहीं कि उसको एकदम ऊपर उठाओ।
वो हार्ड नहीं होगा, ऐसा गीला करके अगर काम करते हार्ड नहीं होगा। एक बार गलती से ऊपर चल जाता है कलर, मैं फिंगर से हटा देता हूँ, तुरंत फिंगर से हट जाता है। उससे भी नहीं होता तो फिर हमारे पास है ना टिश्यू वाला भाई साहब है, क्या आप कर सकते हैं। अल्ट्रामरीन रेड ब्राउन डार्क हमेशा गीले गीले पे पार्ट या तो है, अगर लगता है थोड़ा और डार्क ऐड करना इंटरेस्टिंग बनने की, और कुछ जैसे ऐसे ऐसे बन रहा है उसके गैप में, ठीक है, गैप में मुश्किल काम है बट ट्राई तो करना पड़ेगा। का ड्राइंग ध्यान रखना पड़ेगा इस वक्त। अंधेरे में भी जो घोंसले के अंदर जो ऐसे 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 बना हुआ ना, उसे भी ध्यान रखना पड़ेगा, अंदर में भी वो दिखना चाहिए। थैंक यू कौस्तभ जी। ये सिंपल कटर है, नेचुरली उसके ऊपर से कुछ तो हर एक को थोड़ी बना रहा हूँ, ऐसा ऐसा कुछ कर रहा हूँ कि वो महसूस होने लग रहा है ना। हाँ ये है।
और देखिए गलती तो होता है, इधर भी गलती हो सकता है, गलती होगा करके काम को नहीं रुकना है, गलती होने देना है, होगा तो होगा, क्या फ़र्क पड़ता है। पेपर भी तो आप ही नहीं खरीदा है। और मैं एक बात शेयर करना चाहूँगा कि आपके, आप जो पेंटिंग करते हैं, अब हर किसी को मत शेयर कीजिए कि सर मेरा देखिए कुछ, आ, कुछ बताइए। तो कई बार हमने देखा है कि हो सकता है आप कुछ ऐसा उनसे कमेंट्स मिले आपको कि मोटिव, मोटिवेट हो जाए आप। तो भी ध्यान रखना है कि अगर वो आप सुनने के लिए तैयार है तो आप किसी को पेंटिंग ज़रूर दिखाइए, ठीक है, उस बात को भी ध्यान रखना है। और पेंटिंग अच्छा बुरा नहीं होता, पेंटिंग बस एक इम्प्रूवमेंट होता है जो कि हम हर दिन करने से ठीक हो जाता है। विक्रम जी कह रहे हैं अभी जो कटर यूज़ किया उससे बहुत अच्छा हो गया। हाँ, इसी तरह से ये एक टेक्निक है और ये हमें मालूम है कि हमें करना ही है, तो कुछ पार्ट में कर दिया। अभी जैसे यहाँ पे कुछ गीला है, ये एक टेक्निक है, इससे क्या हम बड़ी आसानी से असर करते हैं, असर दिखा देते कि हाँ ये हो गया। अभी जैसे कि मैं बोल रहा था कि इधर, इधर का पार्ट जो है गीला करता हूँ।
क्योंकि इनकी ज़रूरत नहीं है, इनकी सबकी ज़रूरत होगा तो फिर इसको कौन देखेगा। कटर का पार्ट और भी लेट में हो सकता था, बट एकदम से ड्राई होने से ना निकलता नहीं है। ये वो भी थोड़ा सा देखते हुए मैंने टच किया। एक्सपेरिमेंट है, करना पड़ेगा, करते रहो, ये जो भी कुछ होगा कुछ तो कुछ होगा ना। अब और पेंटिंग कंप्लीट करना है, ठीक है। जो भी आप काम कर रहे हो जिस भी स्टेज में है, अच्छा हुआ बुरा हुआ कंप्लीट करना है, ठीक है। और जिनको होता है कि रुकने का पता नहीं चलता कब रुकना है, उनके लिए बताऊं कि आप करते करते फोटोग्राफ करते रहिए। इससे क्या होगा, आपको आप फोटोग्राफ करते रहेंगे तो शायद सब ख़त्म होने के बाद, मतलब पेंटिंग एंड होने के बाद आप सब जब पूरे फोटोग्राफ देखेंगे खुद, तो आप खुद ही समझ में आएगा, अरे यहाँ पे मुझे रुकना था। वो चीज़ मैं खुद पे अप्लाई किया है तो मैं आपको बता रहा हूँ। मैं ऐसे ही करता था, तो आप भी ऐसे ही करेंगे। आपको कौन बताएगा कहाँ पे रुकना, आप खुद ही बताएंगे। कैसे बताएंगे? कुछ आप फोटोग्राफी करते रहिए, आपको मालूम चल जाएगा कि कहाँ पे रुकना है, ठीक है। रुकना छोड़ना ये सब जो है करते करते आ जाता है, बात नहीं है, आ जाएगा। आपको बस एक ही काम करना होता है कि डेली टच करना है कलर को। डेली अगर कलर को टच करते हैं तो नेचुरली आप कुछ ना कुछ अचीव कर जाते हैं जाने अनजाने में। आप नहीं जानते वो क्या अचीव किया, बट कुछ ना कुछ आप अचीव कर जाएंगे। अगर आप आज यूज़ किया और बरसों बाद फिर टच कर रहे हो, फिर आप यहाँ पे वहीं पे रह जाएंगे, आपको कुछ नहीं हो सकता। कला जो है इसी तरह से जो भी है, आप चाहे सिंगर है, आप चाहे आप डांसर है, आप छोड़ दीजिए कुछ दिन प्रैक्टिस, तो आप जहाँ पे थे वहीं पे पहुँच जाएंगे। इसलिए आपने देखे होंगे जो भी बड़े बड़े मास्टर है आज के डेट में, उनके ब्रश को रुकते हुए देखेंगे कभी नहीं रुकेगा। अगर ब्रश उनके रुक गया तो वो फिर वो नहीं आ सकता उस स्टेज में जिस स्टेज में उन्होंने अभी देख रहे हो आप उनको, ठीक है। बहुत ज़रूरी है मास्टर भी, इसलिए वो छोड़ते नहीं, काम जो है करते रहते हैं।
रैंडम इसके अंदर मैं डार्क डाल रहा हूँ। पेपर मुझे काफ़ी प्यारा लग रहा है, अच्छा है प्राइस के हिसाब से भी। तो आठ चीज़ लोगे तो आप गुना पैसा लग जाएगा, ये अच्छा है। ओके, देखो इस पे अभी ऐसा नहीं कि इसका काम हो गया, इसमें बहुत काम है अभी, और शेडिंग वेडिंग करना पड़ेगा तब जाके बात बनेगा, नहीं तो इसके साथ वो अलग जैसे ऊपर उठ के आ रहा है ना, वो ऐसा नहीं चलेगा। वो थोड़ा सा आपको भी बने रहना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, है ना। और हाँ, जब भी कभी आप मेरे चैनल को विज़िट करते हैं नेक्स्ट टाइम या आप देखते हो, वहाँ पे ज़रूर कमेंट करिए, ये भी अच्छा लगेगा कि आप देख रहे हो या आपको कुछ बेनिफिट हो रहा है, इंकरेज मिलेगा थोड़ा। ऑरेंज लिया, जस्ट ऑरेंज किस तरह से देखिए, लाइट येलो ऑरेंज यूज़ कर सकते हैं इस एकदम परफेक्ट जो शैडो बाउंस करता है, एकदम लाइट कलर बन जाता है इस ऑरेंज। अभी क्या है, इसे शेडिंग करना पड़ेगा जिससे कि वो थोड़ा अंदर चला जाए। अब अभी फर्क पड़ा, अभी समझ में आया क्या हुआ, अभी उसकी पोजीशन में चला गया। तो इसके ये, ये करने के लिए आपको मतलब stilllife वगैरह जो करते हैं उनको ज़्यादा इसकी समझ होता है कि पोजीशन क्या है, कहाँ पे है। stilllife जो है काफ़ी ज़रूरी है, आपके घर में जो भी सामान है तो stilllife कर डालो।
ठीक है, इसी के ऊपर कुछ कुछ शेडो भी है जो कि मैं अल्ट्रामरीन यूज़ कर रहा हूँ, टर्कोइज यूज़ कर रहा हूँ। और इस समय मेरा कलर जो ब्रश बाहर भी जा रहा है, कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, नहीं पड़ रहा है क्योंकि बाहर इतना डार्क है। जैसे कि बात कर रहा था थोड़ा वेरिडियन का, यहाँ पे क्या ये ड्राई हुआ, ड्राई पे कर रहा हूँ, ड्राई पे करके इसको मर्ज करना है, ठीक है। हल्का सा बाउंस लाइट के वजह से मैंने एक यहाँ पे स्पेस छोड़, बाउंस लाइट दिखा। यहाँ पे ये जो कलर मैं लगा रहा हूँ इसे गीला करके भी लगा सकते हैं, ऐसे लगा के तसल्ली से लगा के आप मर्ज भी कर सकते हैं, बट ये कलर तो लगाना पड़ेगा। ये ब्लॉक में आता है, ट्वेंटी का सीट है। मैं लिंक दे दूंगा जो मेरे WhatsApp group है, जहाँ पे सभी है, मेरे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp group का लिंक है, वहाँ पे मैं इस पेपर के बारे में शेयर करूँगा। अच्छा पेपर है, आप देख सकते हैं। पेपर वाइट होने के कारण काफ़ी मज़ेदार है। ये जितना अच्छा कलर इसके अंदर शेडिंग करेंगे उतना ही अच्छा वो अंडे का जो असर है, अंडे का फंडा जो है, अच्छा दिखेगा।
अंदर की तरफ थोड़ा एलिजरिन, अल्ट्रामरीन और टर्कोइश या ब्रिडियन ले सकते हैं। शैडो में बाहर वाले से उसका जो रंग है डार्क होना चाहिए। इसके साथ कुछ बैकग्राउंड जो है कलर थोड़ा सा अगर साथ में ही आप टचअप करते हो अच्छा रहता है। ये सब पार्ट जो है stilllife क्लास में दिखाया जाता है। में अगर लाइफ तो ये सब चीज़ें आप आसानी से कर सकते हैं। हाँ, मैं इसके साथ मैं ये शेयर करना ज़रूर चाहूँगा कि जो वाटर कलर अभी शुरू कर रहे हैं या दूसरे मीडियम से स्विच कर रहे हो, इसके लिए ये एक क्लास नया लॉन्च किया जो कि बिगनर्स के लिए है, बिल्कुल ही बिल्कुल जिनको नहीं वाटर कलर समझ में आता है कैसे काम करता है, उनके लिए ये क्लास तो आप ज़रूर उसे ज्वाइन कर सकते हैं। वो शनिवार को होता है, होगा ये थर्टी सितंबर से स्टार्ट होगा वो। कलर लिफ्ट भी करते हैं हम, बस इतना दूर में करने की जरूरत नहीं, खाने के लिए मैं थोड़ा बहुत। और कलर लिफ्ट वहाँ पे वहाँ का जहाँ पे डार्क है, आपका कुछ कलर आया ही नहीं तो आप चाहेंगे कलर लिफ्ट करना, वो कहाँ से लिफ्ट करेगा। सिंथेटिक हार्ड ब्रश के जरिए कलर लिफ्ट अच्छा हो।
ओके, ऐसा नहीं है कि आप वाइट कलर यूज़ नहीं कर सकते। वाइट कलर को अगर यूज़ करना है तो कैसे कम करना है, लेकिन मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि ऐसा बिल्कुल किया नहीं, पूरा ही वाइट यूज़ किया, उससे कुछ नहीं होगा। आपके पेंटिंग में उतना ट्रांसपेरेंसी उतना मज़ेदार नहीं होगा, ठीक है। बट मैं आपको यूजिंग दिखाता हूँ यहाँ पे कैसे यूज़ करना है। हेलो गुड इवनिंग मैक्सिमम। जो भी कलर मैं यूज़ कर रहा हूँ उसको सिंग मतलब क्या करूँगा, उसको डायरेक्ट नहीं यूज़ कर रहा हूँ, डायरेक्टली उसको यूज़ नहीं कर रहा, उस पर जो कलर यहाँ पे है हल्का फुल्का उसको मिला के थोड़ा वाइट को लेना है, प्योर वाइट नहीं, क्योंकि यहाँ पे प्योर जो पेपर वाइट वो अजीब सा दिख रहा है, ठीक है। के कारण थोड़ा वाइट का डिसीजन भी आप ले सकते हैं। और क्या वाइट जो है थोड़ा डल हो जाएगा ना, तो डल हो जाएगा फिर वैसे कि वैसे ही जाएगा आएगा। रेफरेंस से खूबसूरत लग रहा है, थैंक यू, बट रेफरेंस खूबसूरत है। ऐसे तो ऐसा मतलब करने के लिए कि उससे आ सकता है, होता है ना कि वहाँ पे घोंसले नहीं, उसको एकदम क्लीन करके है ऊपर से भी जा सकते हैं। अगर ज़्यादा ऊपर डालेंगे तो शेडो भी उसी से डालना चाहिए। तो ये जो है देखो थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं पे टच करने के लिए, ऐसा नहीं कि पूरा एरिया आपने इसी से कर दिया तो होगा भी नहीं वो। थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं पे ऐसा छोटा छोटा टच के लिए। वो पेपर वाइट से क्या हो रहा है, वो अजीब सा मतलब अलग सा स्केल में पहुंच रहा है, वो वैल्यू अलग हो रहा है। कारण।
आप कोई कलर मिला के उसके साथ ये कर सकते हैं। थोड़ा मैं पतला करके कलर को लगा रहा हूँ। पतला करने के बजाय क्या पता डल हो जाएगा, डल होके क्या होगा, ये मर्ज हो जाएगा और लाइन दिखेगा हल्का। बहुत सारे लाइंस हैं, तो मैं समय थोड़ा दे रहा हूँ जिससे कि बहुत सारे हो ऐसा। और कलर स्ट्रोक उसी हिसाब से रोटेट करा रहा हूँ, उसी हिसाब से ये सब दिख रहा है। कहते हैं ना वाटर कलर किया, ड्रामा नहीं तो किया तो क्या किया, ड्रामा।
थोड़ा सा डर के आगे जीत है बोलते ना, डर निकाल के कुछ ना करना पड़ेगा। होगा ज़्यादा ज़्यादा ख़राब होगा। ऐसा शैडो लाइन कर रहा कह भी रहा था तो नेचुरल लगने के लिए, है ना। कैसा लगा? बहुत अच्छा रेफरेंस, मैंने थोड़ा कोशिश किया। हम्म, थोड़ा लक प्रति कर्ण चा ला कम। Thank you so much. Okay, तो थैंक यू फ्रेंड्स बने रहने के लिए। और किसी कोई सवाल है तो ज़रूर करें। तो इसी तरह से मैं आता रहता हूँ बीच बीच में कुछ ना कुछ सब्जेक्ट लेकर के। आपको अगर बेनिफिट है तो आप ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें और ज़रूर कमेंट्स लाइक्स कुछ तो करें, जिससे कि मुझे थोड़ा इंकरेज मिले और इस तरह से आपके लिए आते रहूँ। तो मैं अच्छी तरह आपको रेफरेंस और ये पर दिखा देता हूँ। ये रेफरेंस है, काफ़ी अच्छा है। ये रेफरेंस आपको मेरे WhatsApp group में मिल जाएगा। WhatsApp group जो है मेरे इस इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। और ये ड्राई होने के बाद उसी WhatsApp group में या इंस्टा पे आपको इसका जो फ़ोटो है आपको मिल जाएगा। तो friends thank you so much बने रहने के लिए, और मिलते भी नेक्स्ट कंपोजिशन के साथ। और अभी भी किसी को पेंटिंग परचेज करना है ओनली 2000 में, मैंने बहुत सारे पेंटिंग 200 पेंटिंग मैंने अपलोड किया है। तो 3 दिन के लिए रखा था मैंने, अभी ओपन करता हूँ। तो आप वहाँ पे जाइए, स्क्रीनशॉट लीजिए और स्क्रीनशॉट लेके आप मुझे स्क्रीनशॉट लेके मुझे व्हाट्सअप कर दीजिए, ठीक है। तो thank you so much, tata करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट कंपोजिशन के साथ।